कानपुर के कल्यानपूर इलाके में परवारिक विवाद को लेकर भाई ने बेहन को गोली मार दी जिसके बाद घायल युवती को इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराये गया वहीं पुलिस ने आरोपी युवक को पिश्टल के साथ गिरफतार कर लिया है दरसल मामली विवाद में पती राहुल से जगड़ कर उसकी पत्नी मायके चली गई और ससुराल नहीं लोटी जिसके बाद पती ने शादी के बीच वानी मौसा के घर पहुचकर अपनी आपकी आबीती सुनाई जिस पर घर में हुए विवाद के चलते मौसेरे भाई ने बेहन को ही घोली मार दी कोई ऐसी बाद उसकी शादी को लेके उठी दी क्योंकि वो अपनी वाइफ को दहज इसमें बहुत ही उत्ती रहन करता था तो वो उनको छोड़ के अपने मायक के चली गई है तो उनों ने बोला कि या तो हमारी वाइफ को हमारे घर दो इसके बढ़नों को छोड़ेंगे ने तो इतना काई कि वो बाहार नकला तो पापा लोग कुछ समझ गया हूंगे तो वो लोग अंदर धाग गए और हम किचन में खाना बना रहते हैं समसब जो दिर में बहार निकले जा से यम बहार रहते हैं जिनका पत्यों को बियाई के लेका पई गई है उससे कंदर में इंके आपका गर्म कर लएकी उसको ने ने बाहर खायर किया गए है जोगतार में लगती हैं किस दिर्वाटा हुए तो दाइरी पाथ दाइरी तल्लाइंपुरखाना से पहता है घर पे तो इनके मुशा है उसमें तवरीख मिली है इसमें करना दाएं के दारा है कारवाई कराई जाए